नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भारत और आप देख रहे हैं swag tech. तो ये है पार्ट थ्री हमारी सीरीज का, जिसके अंदर हम बात कर रहे थे कि कैसे हम एक custom pc build कर सकते हैं बिना किसी टेक्निकल नॉलेज के। तो इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं मदरबोर्ड के बारे में। मदरबोर्ड देखो, मदरबोर्ड होता है चैसी, जैसे आपकी गाड़ी है ना उसकी बॉडी होती है, ऐसे होता है मदरबोर्ड। मदरबोर्ड जो कंपोनेंट है उसी के अंदर सारी चीज़ें लगती है, जैसे सी पी यू, रैम, स्टोरेज, सब कुछ आपके मदरबोर्ड के अंदर ही लगता है। मदरबोर्ड के अंदर सॉकेट्स होते हैं जिसके अंदर चीज़ें जाके फिट हो जाती हैं। मैं आपको एक फोटो दिखा देता हूँ इस टाइप से। तो भाई जैसे कि एक बेसिक फंडा होता है कि अगर आप थोड़ा हल्का पीसी बना रहे हैं तो आपको उसके लिए थोड़ा बेसिक मदरबोर्ड भी चल जाएगा, आप अच्छा पीसी बना रहे हैं तो आपको थोड़ा बेटर मदरबोर्ड लेना पड़ेगा। एंड अगर आप कोई काफ़ी हाई एंड पीसी बना रहे हैं तो उसके लिए आपको one of the best motherboard लेने पड़ेंगे जो मार्केट में, क्योंकि जितना बड़ा प्रोसेसर होगा उतना ही आपको बड़ा मदरबोर्ड चाहिएगा। बेसिक फंडा होता है, जितना भाई आप पैसा पीसी में लगाना चाहोगे, जितना पैसा पीसी में लगा रहे हो उसी का कुछ परसेंट आपको मदरबोर्ड में भी लगाना चाहिए। अगर आप अच्छा पीसी बना रहे हैं तो आपको एक अच्छे मदरबोर्ड में इन्वेस्ट करना चाहिए। तो मदरबोर्ड लेते हुए आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है। सबसे पहले फॉर्म फैक्टर। तो पीसी भी आपके कुछ डिफरेंट साइज में बनता है, एक तो फुल ए टी एक्स हो गया, एक माइक्रो टावर पीसी हो गया, छोटे वाले पीसी होते हैं ठीक साइज में। तो वो आपको देखना पड़ेगा कि आपका फॉर्म फैक्टर क्या है। अगर आपको एक बड़ा पीसी बना रहे हैं तो आपको बड़ा फॉर्म फैक्टर वाला मदरबोर्ड लेना चाहिए, छोटा बना रहे तो छोटा मदरबोर्ड लेना चाहिए, ठीक है, उस हिसाब से। तो ये हो गई पहली चीज़। दूसरी चीज़ जो है उसके अंदर है आपके प्रोसेसर का सॉकेट क्या है। देखो अगर आप इंटेल के प्रोसेसर ले रहे हैं तो उसके अंदर डिफरेंट सॉकेट होता है, ए एम डी का ले रहे हैं तो आपको डिफरेंट सॉकेट लेना है। अब ये नहीं है कि इंटेल वाला सी पी यू ले ले और मदरबोर्ड हम कोई और ले ले तो चल जाएगा, नहीं, आपको सेम सॉकेट वाला आपको मदरबोर्ड लेना पड़ेगा जो आपका प्रोसेसर का सॉकेट होता है, ठीक है। उसके बाद जो तीसरी चीज़ है जो आपको कंसिडर करनी है, आपके मदरबोर्ड के अंदर रैम के स्लॉट्स कितने हैं। देखो आजकल जितने भी मदरबोर्ड आ रहे हैं जनरली सबके अंदर फोर स्लॉट्स तो होते ही हैं, चार डिम स्लॉट्स भी बोल देते हैं हम रैम के स्लॉट्स को। हाँ, तो मिनिमम चार स्लॉट्स मैं कहूँगा कि उसके अंदर हो ही हों, क्योंकि उससे क्या होता है कि आपको फ्यूचर अपग्रेडेबिलिटी मिल जाती है। आज की डेट में अगर आप दो रैम स्टिक्स भी लगाएंगे और आपको फ्यूचर में ज़्यादा रैम की रिक्वायरमेंट हो तो आप उसमें ऐड ऑन कर सकते हैं, तो आपकी रैम फिर क्वाड चैनल में चल जाएंगी। तो नेक्स्ट चीज़ जिसके हम बात करेंगे वो है कि आपके मदरबोर्ड के अंदर कितने पी सी आई स्लॉट्स हैं। आजकल P C I slots expansion slots भी होते हैं, जैसे इसके अंदर ग्राफिक कार्ड्स या फिर आपकी एस एस डीज़ वगैरह या फिर कोई भी आपको एक्स्ट्रा चीज़ करनी है तो आपकी एक्सपेंशन स्लॉट्स के अंदर ही लगती हैं। ये आ, इस नॉमेनक्लेचर के साथ आते हैं, जैसे P C I X sixteen, P C I X eight, X four, X one, इसी टाइप से आपके अंदर कितनी पी सी आई स्लॉट्स है आप ये देख लेना कि आपको जो जो डिवाइस कनेक्ट करने हैं उसके हिसाब से आपको किन किन चीज़ों की रिक्वायरमेंट है, तो आप ये प्लीज़ पहले ज़रूर चेक कर लेना। अब नेक्स्ट चीज़ जो आपको ध्यान में रखनी है वो आपका मदरबोर्ड क्या क्या फीचर्स प्रोवाइड करता है, जैसे on board WiFi, Bluetooth, on board audio हो गया, ठीक है। अगर आप आर जी बी के शौकीन हैं तो आपके मदरबोर्ड में आर जी बी है या नहीं, ठीक है। अगर वाईफाई एंड ब्लूटूथ नहीं है तो भी देखो एड ऑन कार्ड लग जाता है, बट मैं प्रेफर करता हूँ कि ऑन बोर्ड ही हो, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि वो थोड़ा बेटर रहेगा।
तो अब बात कर लेते हैं पोर्ट्स के बारे में। आपके मदरबोर्ड के अंदर कितने पोर्ट्स हैं, तो जो कॉमन पोर्ट्स हैं उनके बारे में आपको बता दूं। जैसे सेटा पोर्ट्स हैं कितने हैं कि आपको ड्राइव्स कनेक्ट करनी है, हार्ड ड्राइव्स हो गई, ठीक है, और भी कुछ चीज़ लगानी तो उसके अंदर सेटा पोर्ट्स देखे जाते हैं। आपके अंदर U S B three point two ports कितने हैं, थ्री पॉइंट वन जनरेशन वाले कितने पोर्ट हैं, थ्री पॉइंट ओ वाले कितने पोर्ट्स हैं। ये यू एस बी जो थ्री पॉइंट टू ये मतलब पेन ड्राइव वाले पोर्ट होते हैं ना, समझ गए, जितना ज़्यादा जनरेशन उतने ही बेटर स्पीड ट्रांसफर। तो जो अभी सबसे फास्ट चल रहे हैं वो थ्री पॉइंट टू है, रेड कलर के पोर्ट्स आते हैं, वो सुपर सुपर फास्ट होते हैं। उसके बाद थ्री पॉइंट वन आते हैं ब्लू वाले, and three point two normal वाले होते हैं, ठीक है। उसके अंदर कितने पोर्ट्स हैं। अगली चीज़ जो है कि उसके अंदर आपके पास गीगाबिट वाला लैन पोर्ट है कि नहीं है, जिसके अंदर बहुत ही high speed internet, high speed bandwidth transfer support करता है। आपके मदरबोर्ड के अंदर कितने एम डॉट टू स्लॉट्स हैं जिसमें आप N V M E S S Ds लगा सकते हैं। ये कुछ बेसिक बेसिक पोर्ट्स हो गए जिनको आपको ध्यान रखना पड़ेगा। फिर जो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ आती है वो है हीट सिंक। देखो अगर आप एक बहुत ही अच्छा प्रोसेसर ले रहे हैं ना, या फिर अगर मीडियम लेवल का भी प्रोसेसर ले रहे हैं, तो देखो भाई हीट जनरेट करता है। पीसी के अंदर हीट एक बहुत ही बड़ी समस्या है। अगर आप एक अच्छा मदरबोर्ड नहीं लेते हैं तो भाई आपका प्रोसेसर हीट होगा, हीट जनरेट करेगा, और अगर आपका मदरबोर्ड अच्छा नहीं है तो वो हीट डिसिपेट नहीं हो पाएगी, मतलब फैल नहीं पाएगी, अच्छे से निकल नहीं पाएगी, और आपको भाई पीसी थ्रॉटल होगा, फिर गर्मी बनेगी, उसमें दिक्कत होगी। तो इसीलिए ऐसा मदरबोर्ड चूज़ करें अगर आप हैवी प्रोसेसर यूज़ कर रहे हैं जिसके अंदर हीट सिंक काफ़ी अच्छा हो और उसकी कूलिंग कैपेसिटी काफ़ी अच्छी हो, जिससे आपका पीसी थ्रॉटल ना हो। उसके ऊपर भाई आपको देखना पड़ेगा कि आपके जो मदरबोर्ड है उसकी क्वालिटी कैसी है। आप ऐसे ही किसी भी ऐरे गैरे ब्रांड का मदरबोर्ड आपको नहीं लेना चाहिए, अच्छी सर्टिफाइड और रिनोन्ड ब्रांड है उनका ही आपको मदरबोर्ड लेना चाहिए, क्योंकि देखो क्वालिटी मैटर करती है। आप अपना पीसी बना रहे हैं, आप अपने पचास साठ हज़ार रुपये इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो मैं चाहूँगा कि आप मदरबोर्ड पे कंजूसी ना ही करें, क्योंकि मदरबोर्ड एक बहुत ही मेन कंपोनेंट है। मैं जब पीसी बना रहा था मुझसे बहुत लोग कह रहे थे कि भाई थोड़ा हल्का सी मदरबोर्ड ले लो, मदरबोर्ड ले लो, बट देखो भाई मेरा मन तो नहीं मानता। अगर भाई तुम्हारा बेस ही कमज़ोर है तो भाई तुम कैसे उस पर, अगर तुम्हारी फाउंडेशन ही कमज़ोर है तो तुम कैसे कोई अच्छी चीज़ बना सकते हो। तो मेरा मानना ये है। बाकी देखो सबकी अलग अलग प्रेफरेंस होती है। अगली चीज़ होती है कि भाई देखो मदरबोर्ड में जीपीयू जब लगेगा, ये ज़रूर ध्यान रखना है कि आपका जीपीयू लगेगा उसका जो आप ग्राफिक कार्ड चूज़ कर रहे हैं भाई उसका प्रॉपर स्पेस है कि नहीं है। मान लो आपने इतना बड़ा ग्राफिक कार्ड ले लिया और आपके जो स्पेसिंग है मदरबोर्ड में वही टेढ़ी मेढ़ी सी है, आपका ग्राफिक कार्ड ही फिट नहीं हो पाया, तो ये सब चीज़ों का भी आपको बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। तो नेक्स्ट चीज़ हम बात कर लेते हैं वो है बायोस अपडेट। कभी कभार क्या होता है कि आपने आज के डेट में सीपीयू बनाया और अगले साल कोई नया सीपीयू आ गया, तो आप नए सीपीयू के लिए कभी कभार ये होता है कि जो पुराना मदरबोर्ड है वो सपोर्टेड नहीं होता, बट बायोस अपडेट करने के बाद आप उसको सपोर्ट करवा सकते हैं। तो ये फीचर भी किसी किसी मदरबोर्ड के अंदर आता है, एक या दो साल की बायोस अपडेट सपोर्ट आती है, ठीक है, तो आप ये चीज़ भी नज़र रख सकते हैं। अगली चीज़ है आईओ शील्ड। आईओ शील्ड मैं आपको एक फोटो दिखाता हूँ। आईओ शील्ड क्या होती है, जो आपका बैकग्राउंड में पोर्ट्स होते हैं उनके लिए एक शील्ड होती है, वो आपकी प्रोटेक्शन में हेल्प करती है, ठीक है, बस कोई पोर्ट इधर उधर हिल ना जाए, ये सब ना हो जाए। अगली चीज़ जो आप देख सकते हैं वो है एस एल I और क्रॉस फायर एक्स सपोर्ट क्या होता है। एस एल I होता है कि देखो एनवीडिया में एस एल I बोल देते हैं और ए एम डी के अंदर क्रॉस फायर बोलते हैं। अगर आपको मल्टीपल जीपीयूज कनेक्ट कर रहे हैं ना तो देख लेना भाई, वो भी हर किसी मदरबोर्ड में सपोर्टेड नहीं होते। तो अगर आपको मल्टीपल जीपीयूज लगाने हैं, देखो ये बहुत हाई एंड लोगों की चीज़ हो गई जिनको एस एल I के बारे में नॉलेज है वो ये चीज़ें नज़र रखेंगे, बट मैं फिर भी एक कंसिडरेशन में बता देता हूँ, बाई चांस आप भूल जाओ तो ये भी ध्यान रखना है। अगर आपको मल्टीपल ग्राफिक कार्ड यूज़ करने हैं तो उसके लिए आप एस एल I या क्रॉस फायर एक्स सपोर्ट देख लेना।
अगली चीज़ क्या है, आपका जो फ्रंट पैनल है, जैसे आपका सी पी यू होता है ना कैबिनेट, इसमें देखो फ्रंट पैनल में कौन कौन से पोर्ट्स हैं, तो ये भी देखना होगा कि आपके मदरबोर्ड में फ्रंट पैनल के कितने हेडर्स होते हैं, ठीक है, आपको कितने कितने पोर्ट्स मिल जाएंगे। उसके बाद आप जो अगली चीज़ देख सकते हैं वो है आपके आर जी बी फैंस। देखो भाई आजकल आर जी बी की बहुत चसक चल रही है मार्केट में, तो आपके मदरबोर्ड में कितने आर जी बी और R G B W header मिल जाएंगे आपको, उनका भी ध्यान रखना है। मान लो आपने पच्चीस फैन लगवा दिए, वैसे लगते नहीं है, मैं एग्जांपल बता रहा हूँ, आपने चार फैन लगा दिए और उसके अंदर दो हेडर है, तो फिर आपके दो फैन भाई या तो एक ही रंग में चलेंगे, उनको कनेक्ट करके थोड़ा जुगाड़ करना पड़ेगा। तो ये चीज़ आप देख लेना, अगर आपको आर जी बी चाहिए तो भाई आर जी बी हेडर्स कितने मिल जाएंगे आपको, वो भी आप देख लेना। और उसके अंदर देखो एक और एडिशनल फीचर है जो आजकल आता है, फ्लैश बायोस का बटन आता है किसी किसी उसमें, डीबग एल ई डीज़ आती है मदरबोर्ड के अंदर। तो ये छोटी मोटी चीज़ें जो आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। पर भाई देखो मेन मैं तुम्हें बताऊँ ना, सबसे पहले जो मैंने मदरबोर्ड लेते हुए देखी थी चीज़ें, वो मैंने सबसे पहले चेक करी थी कूलिंग, उसके अंदर पोर्ट्स कितने हैं और उसकी भाई क्वालिटी कैसी है। और भाई मैं आर जी बी का शौकीन हूँ तो मैंने तो भाई आर जी बी वाला मदरबोर्ड लिया था। तो चलो पीसी पे आके देखते हैं कि कैसे हम एक मिड रेंज सी पी यू के लिए एक अच्छा सा मदरबोर्ड ढूंढें जिसके अंदर अच्छी हीट सिंक मिल जाए आपको, अच्छी क्वालिटी का मदरबोर्ड हो और जो आपके सारे पर्पस सॉल्व कर देता है। तो गाइज अब आ जाते हैं पीसी पे। तो देखो सी पी यू जी पी यू ढूंढना इतना मुश्किल नहीं था, बट मैं बताऊँ मदरबोर्ड ढूंढना ना बहुत मेहनत का काम है, मुश्किल तो नहीं है, क्योंकि देखो पता है क्या है, इतने सारे ऑप्शंस होंगे ना आपके पास मदरबोर्ड ढूंढने के लिए, इतने सारे कि आपका ना दिमाग खराब हो जाएगा कि कौन सा खरीदें या ना खरीदें। तो भाई देखो मैं आपको जो सबसे बढ़िया टिप देता हूँ ना, अगर आप एक एक मदरबोर्ड के बीच जाओगे तो आपको ज़माने लग जाएंगे ढूंढते ढूंढते। आपको क्या करना है, यूट्यूब पे जाना है, ठीक है, एंड आपको लिखना है बेस्ट मदरबोर्ड फॉर, जैसे हम ले लेते हैं मिड रेंजर ले लेते हैं, जैसे हम Ryzen five fifty six hundred X ले लेते हैं। तो आपको क्या करना है, जो वीडियोज़ है ना आपको वीडियोज़ देखनी है ये सारी, ठीक है, सारी तो नहीं मतलब जितनी आप मेजोरिटी देख सकें, और उसके बाद आपको शॉर्ट लिस्ट कर लेने हैं नाम। आप ये करके लिस्ट कर सकते हैं, फिर आप ऐसे भी कर सकते हैं Ryzen five fifty six hundred X P C builds. तो जो लोग पीसी बिल्ड्स में करंटली प्रोसेसर यूज़ कर रहे हैं, मतलब मदरबोर्ड यूज़ कर रहे हैं, आप उनको चेकआउट कर सकते हैं। तो जब वो आपको बताएंगे ना स्पेसिफिकेशन के बारे में, तो आपको हर मदरबोर्ड की स्पेसिफिकेशन बताएंगे कि इसकी V R M अच्छी है, बजट सेगमेंट के लिए अच्छा है, मिड रेंजर है या फिर हाई एंड है। तो ऐसे कर करके ना भाई मैंने अपनी एक लिस्ट तैयार करी है, ठीक है। तो आपको चाहिए तो आप पॉज करके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका, ठीक है। ये कुछ मदरबोर्ड है जो मैंने मतलब आ, निकाले हैं कि भाई एंट्री लेवल में ये अच्छा रहेगा, मिड रेंज के लिए अच्छे हैं, प्रीमियम रेंज के लिए अच्छे हैं। तो इस तरीके से आपको ना पहले नाम शॉर्टलिस्ट कर लेने हैं। अब नाम शॉर्टलिस्ट करने के बाद क्या करना है आपको, आपको सबका प्राइस कंपेयर करना है, ठीक है। आप कोई भी वेबसाइट देख लो, जैसे एम डी कंप्यूटर पे चले जाते हैं, एंड एम डी कंप्यूटर जाने के बाद जो जिससे आपके वो है ना मदरबोर्ड्स हैं, आप पहले तो आप ये डिसाइड कर लेना, इनमें से देखो कट कर लेना कौन सा मेरे को चाहिए कौन सा नहीं चाहिए। उसके बाद जो आपके पास आठ दस ऑप्शन बचे ना, उसके अंदर आपको क्या करना है, आपको फिर उनका प्राइस कंपेयर करना है। तो हम प्रीमियम सेगमेंट के अंदर देख लेते हैं दो चार ऑप्शन, जैसे हम देख लेते हैं एक तो एम एस आई की तरफ से बी फाइव फिफ्टी टोमाहॉक, तो जो आपको बी फिफ्टी टोमाहॉक है वो आ रहा है आपका सोलह नौ सौ रुपये का, ठीक है। एंड अब जो इसका ना वाईफाई वाला वर्जन आता है, गेमिंग एज वाईफाई, वो आ रहा है आपका अठारह हज़ार दो सौ समथिंग का। तो उसमें कुछ भी फ़र्क नहीं है, सेम मदरबोर्ड है, बस इसके अंदर वाईफाई आता है। टोमाहॉक भाई बहुत ही रेप्यूटेड सीरीज़ है एम एस आई की तरफ से, एंड मतलब काफ़ी अच्छी हीट सिंक आती है उसके अंदर, और मतलब बहुत बड़े बड़े प्रोसेसर के लिए आप यूज़ कर सकते हैं, मतलब राइजन सेवन के साथ भी लगा सकते हैं, कोई इशू नहीं आएगा। एंड अब हम देख लेते हैं एक मदरबोर्ड गीगाबाइट की तरफ से, गीगाबाइट ऑरस, ये Aorus Elite A X motherboard है, ए एक्स मतलब वाईफाई है, तो ये आपको सोलह दो सौ में मिल रहा है। Aorus Elite A X V two जो we to version है, मतलब उसके आगे टाइप सी पोर्ट आता है इसके अंदर, अब वो देख सकते हैं। फिर इसके अंदर एक ऑरस प्रो ए सी आता है, वो काफ़ी सेगमेंट का, मतलब बहुत अच्छी we R M है इसके अंदर भाई, बहुत मतलब ये आपको सत्रह हज़ार आठ सौ पचास सत्रह हज़ार आठ सौ पैंतालीस का मिल रहा है। तो भाई देखो, अगर आपको मतलब ये वाला मदरबोर्ड ना बहुत ही प्रीमियम रेंज का मदरबोर्ड है, बहुत ही अच्छी इसके अंदर हीट सिंक है, एक ये और एक जो गेमिंग एज वाईफाई है, और उससे भी अगर आपको ज़्यादा थोड़ा मतलब दिखने में अच्छा चाहिए ना, तो आप M S I B five fifty gaming carbon WiFi आप ये देख सकते हो भाई, ये बहुत ही दिखने में बहुत सुंदर मदरबोर्ड है। मेरे पास इसका बी फोर फिफ्टी वाला वर्जन है, मैंने अपने पीसी में जो लगा रखा है, एंड बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस लगी मुझे इसको। तो भाई देखो ऐसे करके ना आप जब आप प्राइस कंपेयर कर लेंगे अपने जो शॉर्ट लिस्टेड मदरबोर्ड है एंड उनका मतलब अपने ये कर लेंगे कौन कौन से आपको फीचर्स चाहिए, ये ध्यान रखना कि आपको जो जो स्पेसिफिकेशन चाहिए ना, कि आपको कितने यू एस बी पोर्ट चाहिए, कितने एम डॉट टू स्लॉट चाहिए, रैम पोर्ट्स कितने चाहिए, और जो रैम पोर्ट्स है उसके अंदर कितनी फ्रीक्वेंसी की रैम चल सकती है, एंड वो साइज़ आपको ज़रूर देख लेना कि भाई जो मदरबोर्ड चूज़ करे वो माइक्रो ए टी एक्स है या full A T X motherboard है, तो आपको उस हिसाब से आपको देखना पड़ेगा। एंड उस हिसाब से आप ना फिर अपने लिए बेस्ट मदरबोर्ड चूज़ कर सकते हो कि देखो जो आपको सबसे कम प्राइस में सबसे ज़्यादा वैल्यू दे रहा है तो आपको वो वाला मदरबोर्ड चूज़ करना है। सबसे पहली चीज़ आपको क्या करनी है, आपको मतलब शॉर्टलिस्ट कर लेने हैं नाम। आप गूगल से भी देख सकते हैं, यूट्यूब पे जो वीडियोस देख सकते हैं अलग अलग टेक यूट्यूबर्स की, उनमें से जाके आप नाम शॉर्टलिस्ट कर लेना। उसके बाद आप उनके फीचर्स चेकआउट करना कि भाई कौन कौन सा फीचर्स के अंदर अवेलेबल है जो मुझे चाहिए। एंड थर्ड चीज़ आपको क्या करनी है कि भाई जो सबसे वैल्यू फॉर मनी होना, जो सबसे कम प्राइस में आपको सबसे ज़्यादा परफॉर्मेंस दे रहा हो, आपको वो वाला मदरबोर्ड चूज़ करना है, जैसे हमने C P and G P U वाली वीडियो में किया था। एंड सॉरी अगर मैं आपको एक एक मदरबोर्ड यहाँ पे कंपेयर करके नहीं दिखा पा रहा हूँ, क्योंकि भाई वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी एंड मदरबोर्ड ढूंढना थोड़ा हेक्टिक प्रोसेस है एंड इसका कोई शॉर्टकट है नहीं, मैं आपको सही सही बताऊँ तो। फिर आप जो मदरबोर्ड लो तो आप उसका यूट्यूब पर जाके आप उसके रिव्यूज़ चेकआउट कर लेने हैं कि भाई इसके अंदर कोई हीटिंग इशूज़ तो नहीं होते या फिर इसके अंदर कोई वोल्टेज का भी इशू नहीं होता, ऐसे करके आप देख लेना। एंड बस यार यही है। तो अगर आप भाई बहुत आलसी हैं मेरी तरह और आपसे बिल्कुल भी मेहनत नहीं होगी तो उस बारे में वीडियो के आगे चल के बात कर लेते हैं कि आपको क्या करना है फिर।
तो उम्मीद करता हूँ कि आपको जो मैंने बताया वो समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो Plz like करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड ये वीडियो शेयर करें अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ जो नया पीसी बना रहे हैं। एंड uh, अगर आपकी कोई क्वेरीज हो तो आप मुझसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं एंड uh, मेरे सोशल हैंडल्स भी डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं। और अगर आप चाहते हैं कि आपका पीसी मैं खुद से बनाऊं तो बहुत ही नॉमिनल फीस के बदले में मैं आपका पूरा पीसी डिज़ाइन कर सकता हूं जितना जल्दी हो सके। उसके अंदर आपको कोई भी मेहनत नहीं करनी, मैं आपकी सारी रिक्वायरमेंट्स कंसिडरेशंस ध्यान में रख के एक पीसी बना दूंगा। तो उसके लिए भी आप मुझसे Instagram या फिर डिस्कॉर्ड पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.